खरगोन जिले के गाउं गोपाल पुरा में उस वक्त लोगों का हुजम लग गया जब एक मजार की कबर रात में जोर जोर से सांस लेने लगी कबर के सांस लेने की खबर जैसे ही गाउं में फैली तो गाउं में सुबा तक दूर दराज तक की लोग आने लगे देखते ही देखते गाउं में आस्ता का माहोल बन गया तेखी खास खबर एक ऐसी घटना सामने आई जहां सौ साल पुरानी मजार की कबर रात को अचानक जोर जोर से सांस लेने लगी ग्रामिनों को जैसे ही मजार की दोनों कबर से सांस लेने का पता चला तो मजार पर लोगों का हुजोम उमड पड़ा देखते ही देखते सुबह तक गाउं के आसपास के जिले के लोग भी आने लगे वहां मौजूद ग्रामिनों ने मीडिया से चर्चा में इसे कुद्रत का करिश्मा बताया तो कुछ ने इसे महज अंद विश्वास पर यह समझो की भी आजी से जादा घरवन पर आचुकी थी यह साथ ले रहे थी आवाज तो ने आ रहे थी पर उपर निचे कवर हो रहे थी सेख अब्दल गादर जिलानी रेमा तुल्ला यह सब साव साल चे उपर की पहली बारी असाव यह सब जो की आड़ बजे से लेके तो रात के ढई बजे तक के अब्दल गादर जिलानी यह दुसरी बार हुई आज के आटो चले भी अगटना भी थी सुब़ फजर की नमाज के टाइन चेंट का करिस्मा है यह फिर हो सकता है कि कुछ गल्तियां हुई हो आवाम से यहां के जे रहने वाले उनसे को कोई गल्ति हो इस वजे से भी हो सकता है जहां ग्रामिडी से आस्था का केंद्र बता रहे हैं वही तरक शास्त्री अजय नारम देव जो की खुद को वैज्यानिक कहते हैं उन्होंने इस घटना की वैज्यानिक पुष्टी करना जरूरी बताया साथ ही कहा कि लोगों की धर्म के प्रतियास्था जरूरी है लेकिन किसी के ढखोसला करने वालों पर प्रशास्थन से कारवाई करने की बात कही तो नेतिकता रहेगी जिन घरों में भी देव स्थापदा है वहां के लोग कभी गुनाव नहीं करते अपराज नहीं करते वो बड़े सात्विक होते हैं तो विज्ञान की बपोती ना रहे लोग धर्म आस्ता से भी जुड़े रहे पर अगर आप बिमार है तो आपका इला जिन लोगों ने इस प्रकार का धंगोसला करा उनके खिलाब सब कानूनी कारवाई भी होता चाहिए कुल मिलाकर ग्रामिडों ने इसे चमतकारी घटना मान लिया और मजार पर लोगों की भीने जमा हो गई गाउं गोपालपूरा के ग्रामिडों सहित पास के जिले के लोगों का भी होजुम मजार की दोनों कबर पर चादर और फूल चढ़ा कर प्रार्थना कर रहा है हलाकि MP News ऐसे किसी भी अंदविश्वास भरी घटना को बढ़ावा नहीं देता बीरो रिपोर्ट MP News खरगों यह अपनी तरफ से जोड़ दी एक लाइन ठीक रहेगा ना